SayedshahGull और पहले NaveenKukreja, इन दोनों के सवाल हम साथ में ले रहे हैं। कुकरेजा क्या, कुकरेजा जी का सवाल ऐसा है कि धर्म में जो स्वर्ग और नर्क की कल्पना है वो सभी धर्मों में है और लोग उस पर विश्वास रखते हैं और सभी के सभी किताबें जो है धर्मों की वो तो आखिरी में इंसान में लिखी है, तो ये बात लोगों तक कैसे पहुंचाएँ? और दूसरा सवाल ऐसा है कि जिस धर्म में कोई एक किताब ही नहीं है धर्म की, तो ऐसी किताब कोई निर्माण की जाए कि जिसके कारण ये बाबा लोग, पाखंडी लोग उसका उपयोग ना करे, धर्म का उपयोग ना करे। दोनों सवालों का मैं जवाब दूँगा। पहले तो ऐसा है कि ये सभी जो धार्मिक किताबें हैं वो भगवान ने खुद लिखी है, ऐसे सभी धर्मों के लोग मानते हैं, चाहे वो क्रिश्चियन हो, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो जैन हो, बौद्ध हो, चाहे वो किसी भी धर्म के हो। और जो हमारे स्टडीज होते हैं, यूनिवर्सिटीज में हम पढ़ते हैं, वहाँ पर ये मान्यता है, ये कहने के बावजूद ये किताबें किसने लिखी होगी, कैसे लिखी होगी, कौन से सेंचुरी में लिखी गई, उसकी प्रतियाँ कितनी बनी, बाद में इसमें क्या-क्या सुधार हुए, एक ही बाइबल के कितने अलग-अलग संस्करण हैं वगैरह, इसकी भी चर्चा हमको हमारे ज्ञान में मिलती है। तो ये जो ज्ञान हम अभ्यास करते हैं धर्मों का यूनिवर्सिटीज में, उसमें ये सब वास्तविकता और सत्य सामने आता है। चाहे आप कितने भी आस्था रखने वाले हो तो भी आप पढ़ने को जाओगे तो आपको ये पढ़ना पड़ेगा, परीक्षा में लिखना पड़ेगा। तो ये जो ज्ञान हम प्राप्त करते हैं अपने यूनिवर्सिटीज में, उसकी एक जो डिसिप्लिन होती है, ये 100% सच होता है, वो 100% सच कर कर हमने स्वीकारना चाहिए। ये अगर एक बार इंसान सीख जाए, धार्मिक इंसान सीख जाए, तो आप कहते हो वो दिक्कत हल हो जाएगी।
ये सब स्कूलों में सिखाया जाता है, कॉलेजेस में सिखाया जाता है, लेकिन इसके बावजूद हमारे मन में ये मान्यता डाली जाती है कि ये विज्ञान की जो बात है, वहां विज्ञान खत्म होता है, वहां से धर्म शुरू होता है, वहां से आध्यात्म शुरू होता है। विज्ञान की कोई बात उसको लागू नहीं होती है। और फिर वो अपने आप को स्वतंत्र अंधविश्वास का क्षेत्र कायम करना चाहते हैं और उसमें बड़े पैमाने पर लोग बलि चढ़ते हैं। जो विज्ञान में सीखा वो इधर कभी उपयोग कर कर नहीं देखते उस ज्ञान का। और दोनों अंधविश्वास, यानी विज्ञान में जो कहा गया वो भी अपनी जगह सच है और ये अपनी जगह सच है, ऐसा मानकर चलते हैं और इस कारण ये अंधविश्वास कायम रहते हैं। धार्मिक सभी ग्रंथ इंसानों ने लिखे हैं, ये हर अभ्यास करने वाले को पता चलता है। और इंसान लिखेगा तो उसमें गलतियां हो सकती है, अच्छाइयां भी हो सकती है, गलतियां भी हो सकती है, मर्यादा हो सकती है। लेकिन बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग, ये तो आसमान से टपका है, चाहे वो महाराष्ट्र के चीफ सेक्रेटरी क्यों ना रहे हो, आईएएस ऑफिसर, वो भी कहेंगे आसमान से टपका है, यह अंतिम ज्ञान है। और यहां सबसे बड़ी दिक्कत खड़ी होती है। पूरे महाराष्ट्र में नहीं, पूरे भारत में बी आर चोपड़ा का महाभारत बहुत फेमस हुआ। महाभारत बहुत ही अच्छा ग्रंथ है। लोग काम धाम छोड़कर महाभारत देखने के लिए टीवी के सामने बैठते थे। तब तो टीवी केवल दूरदर्शन था। पूरे के पूरे रोड, कोई इंसान नहीं होता था उसमें, कर्फ्यू लग जाता था जैसे। इतना ये महाभारत लोकप्रिय हुआ। इस महाभारत के शुरुआत में लिखकर आता था, भांडारकर इंस्टीट्यूट ने संपादित किए हुए महाभारत पर आधारित। ये भांडारकर इंस्टीट्यूट पुणे में है। ये भांडारकर इंस्टीट्यूट ने महाभारत का जो संशोधन किया, महाभारत की जितनी भी प्रतियां थी उसके आधार पर अध्ययन किया। उन्होंने प्रस्तावना में लिखा है कि ये महाकाव्य है। महाकाव्य यानी थोड़ा सा इतिहास और उसके आधार पर कवि की कल्पना।
महाभारत बहुत अच्छा महाकाव्य है, उसमें ह्यूमन नेचर का, कैरेक्टर्स का बहुत सुंदर वर्णन है जो किसी भी काल में लग सकता है, आज भी वो लागू हो सकता है। आज भी दुर्योधन हो सकते हैं, आज भी अर्जुन हो सकते हैं, कर्ण हो सकते हैं। इतना सुंदर व्यक्ति चित्रण उसमें है, इसीलिए उसको महाकाव्य कहा गया। लेकिन आम धार्मिक व्यक्ति रोज वो जो देखता था महाभारत, वो टीवी की पूजा करता था, वो सचमुच है इतिहास ऐसा मानता था। और भांडारकर इंस्टीट्यूट के प्रस्तावना में लिखा है, जिस पर यह महाभारत बनाया गया, कि यह महाकाव्य है। तो ये बात हम स्वीकारते नहीं है। ये स्वीकारने के लिए हमको प्रवृत्त करना पड़ेगा और यही काम हम कर रहे हैं कि भाई महाभारत कोई सत्य इतिहास नहीं है, इतिहास थोड़ा सा और उसके आधार पर किया हुआ एक महाकाव्य है, बहुत सुंदर है, बहुत अच्छा है, लेकिन है, उसको एंजॉय कीजिए, लेकिन उसकी पूजा मत कीजिए।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube चैनल Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।